סלाम्स अलेकम आज हम लोग बहर रहे हैं numerical analysis और इसका हमारे पास कोटीकर नोन-linear homogeneous equation तो इनको हमने solve करना है तो इसकी लिए 5 method होते हैं हमारे पास तो वह हमारे पास है और हमिजरी सी क्रेशन तो मारे पास है यह एप हो था हमारे पास कोई भी एफ हूआ है जरो कि को लोना चाहिए ठीक है तो हमारे पास जो मैंधड तबसे पहले हमारे पास है बाइसेक्शन मैंधड की आगे है रेगलर फाल्सी मैंधड कि इसके बाद सीकर मैंथड़ कि पॉर्ट है मार पास न्यूटन मैंथड एप्सम मैंथड लास्ट हमारे पास फिक्स पॉइंट इंटर इंट्रक्शन मैंथड टीके हम इनको एक ही करके हम इनको सॉल्ट करेंगे इनका क्या तरीका इनका फार्मूला वगारा सार देखेंगे ठीक है तो सबसे पहले हम डिस्कुस करेंगे यहां पर जो है ना बाइस सेक्शन मैंथड को तो इसकी हमाई पर ट्रेफिनिशन है कि इस आल्सों काल्ड इस आल्सों काल्ड बैल जैनू मैथट एंड इंटर्वल हैविंग मैथट टीक है तो यह हमारे पास है कि सेक्शन मैथड को हम लोग लेल मैथड भी कहते हैं और इंटर्वल हैविंग मैथड करेंगे तो हम पिश्क्वाश्त करेंगे तो हमारे पास कोई है कि f of x is equal to e x minus ln x minus 20 तो हमें पता जो हमारे पास f of x वो किसके equal है 0 के तो यह हमारे पास यह सोरी e x minus ln x minus 20 is equal to 0 के equal है तो आप हमने यह interval find कर लेना है तो हमारे पास जो interval होता है वो उनकी value हमारे पास less than 0 मतलब कि इनमें एक की value positive हो और एक की negative होनी चाहिए हमने interval कोई भी find कर लेना है और साथ कर लेते हैं तो हमने इसमें value save कर लेना है अपनी अपनी alpha sorry shift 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 अब alpha a minus ln n natural हो गए हमारे पास यहाँ पर x की जबा है हमने a यह पूट कर रहे है कोई भी variable है तो इसलिए हमने पूट कर लिया minus 20 यहाँ पर calculation दुबार नहीं है हम मैं यहाँ इंटर्वल ले रही हो 3 तो 3 से पूट कर रहे है तो हमारे पास value आ रही है for free minus 1.0131 तो और मैं 4 लेती हूं साथी के यहाँ पर हम calculation दुबारा इंटर्वाई करेंगे 4 तो हमारे पास आए 33.20 यह पर 4 से 33.2119 तो हमारे पास a की value आगी हमारे पास 3 और बी की value आ गई हमारे पास 4 तो c की value अब हमने यह पर c find करने का हमारे पास फार्मुला है a plus b over 2 ठीक है यह हमारे पास c का find करने का फार्मुला है तो हमने इनका table बनाना है हमने यह question तब तक करता है रहना है value जब अब तक हमारे पास C के वैली या तो 0 हो जे या फिर रिपीटिड हो जे तो हमारे पास ये टेबल A, B, F of A, F of B, C, F of C, ठीक है, A हमारे पास क्या लिया हमने 3, B, 4, उसके बाद F of A हमने क्या हमारे पास आया था, जब A की वैली पूट करके तो माइलस 1.0131 और F of B हमारे पास क्या आया था, 33.2119 और C हमने फाइंट करना है, तो हमने क्याल्कुलेटर पर करना है, यहाँ पर A, वैरिबल हम कोई भी पूट कर सकते हैं, प्लस B और 2, क्याल्कुलेशन, A की वैली हमारे पास क्या है, 3 है, क्याल्कुलेशन, B की वैली हमारे पास 4 है, तो यह हमारे पास वैली जो आ रही है, वो 3.500 है, ठीक है, तो हमने 4 डैसिमाल तक चेक करना है, तो इसलिए हमने 4 डैसिमाल तक जब तक हमारे पास अब हमने function में value put करनी है तो यहां पर calculation बता रहा है लेकिन हमने value c की बतानी है तो यह हमारी पास आगी value अब पोस्टि के साथ चेंज करना है अगर negative आए तो negative यहां पर हमने फोस्टि के साथ लिखना है तो हम एक फोस्टि के साथ लिखना है तो हम एक फोस्टि की वैली यहां लेकिन लम्र.8627 और c की value हमने रख लेनी है बी की जगह 3.500 बाकी हमने सेम ऐसी रख लेनी है f of a minus 1.0131 ठीक है और ऐसी हमने यह अगर question करते जाना हमारा यह question हो जेगा तो आसे question करते जाएंगे तो यह हमारा question ऐसे होगा हमारे यह c 15 पर हमारी c के value सेम आ रही है तो हमने यह question तब तक करते रहें जब सक C की वैलियू ना जाए हमारा होज़े का क्वेस्टन अगर आपको इस क्वेस्टन में कोई समय ना लगी हो तो आप मुझे से पूसरते हैं आपका बूब दो शुक्रिया लाफिस